दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Zerodha के बारे में। आज हम इसमें बताएंगे आपको कि Zerodha एग्जैक्टली कैसा है, एग्जैक्टली ये है क्या, स्टार्टिंग से क्या है इसके चार्जेस, क्या है इसके प्रोज और क्या है फिर इसके कॉन्स, क्या क्या प्लेटफॉर्म्स ये प्रोवाइड करवाता है। और हम आपको शॉर्ट में भी बताएंगे कि क्या क्या ऑर्डर्स आप इसमें डाल सकते हैं, जैसे कि आपका हो गया Intraday, जैसे कि आपका हो गया डिलीवरी स्टॉक्स, या फिर हो गया आपके bracket orders, cover orders, etcetera etcetera. तो बने रहिए इस वीडियो में मेरे साथ और एंड तक देखिए, आपको सारे कन्फ्यूज़न और डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे। तो hello and welcome guys, welcome to the channel. नमस्कार, शुक्रिया, सत श्री अकाल है और मैं मेरा आप सभी को प्रणाम। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, Zerodha एक डिस्काउंट ब्रोकर है बेसिकली। तो ये डिस्काउंट ब्रोकरेज में सबसे पहले आया था और इसके प्लेटफॉर्म्स काफ़ी अच्छे हैं। अगर हम बात करें इसके चार्ट्स के बारे में तो आपको काफ़ी सारे अच्छे इसमें टेक्निकल चार्ट्स मिल जाते हैं और सारे इंडिकेटर्स आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि हो गया आपका आरएसआई या फिर stochastic RSI, moving average, Bollinger bands, काफ़ी सारे, मतलब मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ अपने स्क्रीन पे कितने सारे आपको इंडिकेटर्स इसमें मिल जाते हैं। अब बात करते हैं इसके प्लेटफॉर्म्स की, तो क्या-क्या प्लेटफॉर्म्स जो है ये प्रोवाइड करवाता है। तो यहाँ पे अगर आप मेरी स्क्रीन पे देखेंगे तो यहाँ पे आपके सामने प्लेटफॉर्म्स इसके आ चुके हैं। तो यहाँ पे जो सबसे पहला है ये है काइट। काइट मतलब इसका ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जो डील करता है स्टॉक में और या फिर कुछ भी आपको परचेज़ करना है, डिलीवरी या Intraday जो भी है। काइट एंड्रॉयड इसकी एप्लीकेशन होगी, आईओएस पे भी है ये। और ये डायरेक्ट mutual fund में डील करता है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसके ऊपर मैंने इन डिटेल वीडियो बना रखी है विद डेमो कि आप डायरेक्ट mutual fund Zerodha के थ्रू कैसे बाय कर सकते हैं। तो वो आप वीडियो आप जाके चेक कर सकते हैं, उसमें आपको पता लग जाएगा कि ये कैसे बाय होते हैं। यहाँ पे इसके एजुकेशन प्लेटफॉर्म्स भी आपको मिल जाएंगे, जैसे कि वैरसिटी, क्यू एंड ए और ओपन ट्रेड। तो यहाँ पे बेसिकली आपको काफ़ी अच्छे इसमें लर्निंग्स भी मिल जाते हैं वैरसिटी में, और क्यू एंड ए में आप अपने क्वेश्चन आंसर पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे अगर mutual fund बाय करने हैं तो आपको इसमें अलग से प्लेटफॉर्म है जिसका नाम है काइट। तो आप काइट कॉइन डॉट कॉम करके एक, तो कॉइन के थ्रू आप mutual fund में बाय कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे ऑप्शन हैं इसमें mutual fund के भी, और डायरेक्ट mutual fund देते हैं। डायरेक्ट और रेगुलर में अगर आपको अंतर नहीं पता है तो उसकी भी डिटेल हमने वीडियो में बना रखी है, आप प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में या फिर हमारी वीडियोस प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। तो चलिए हम बात करते हैं इसके अलग-अलग ऑप्शंस की जो कि अवेलेबल होते हैं Zerodha में। तो चलिए मैं अभी आपको दिखाता हूँ मेरी एप्लीकेशन Zerodha की, उसमें मैं आपको लाइव डेमो देके दिखाऊंगा कि कैसे आप इसमें ख़रीद और बेच सकते हैं। और उसमें पूरा मैं आपको समझाने वाला हूँ कि Intraday क्या होता है, डिलीवरी स्टॉक क्या होता है, या फिर ब्रैकेट ऑर्डर या फिर कवर ऑर्डर कैसे लगाते हैं। तो चलिए हम अपनी स्क्रीन पे चलते हैं। उससे पहले हम बात कर लेते हैं इसके चार्जेस की। तो गाइज़ यहाँ पे Intraday अगर आप करते हैं, Intraday का मतलब होता है इन शॉर्ट सेम डे में आप परचेज़ कर रहे हैं और सेम डे में उसको सेल कर रहे हैं।
तो यहाँ पे उसके चार्जेस होते हैं बीस रुपये मैक्सिमम और या फिर होता, उसका होता है point zero zero one percentage. अभी डिपेंड करता है कि आपका जो अमाउंट है आप किस मार्जिन पे वो खेल रहे हैं। अगर हम बात करते हैं डिलीवरी स्टॉक्स की तो वो गाइस बिल्कुल फ्री होते हैं, मतलब ज़ीरो रुपीज़ ज़ीरो चार्जेस होते हैं। जी हाँ, इसीलिए ये डिस्काउंट ब्रोकर है, तो काफ़ी अच्छा हम इसे बोल सकते हैं। तो ज़ीरो रुपीज़ उसमें चार्ज होते हैं। अब यहाँ पे यार ऐसा नहीं है कि Zerodha के मतलब खाली कौन से कौन से प्रॉफिट ही प्रॉफिट है, ये नुकसान भी है। लाइक नुकसान इसका ये है कि कभी-कभी जो इसका प्लेटफॉर्म है टेक्निकल ग्लिच इसमें आ जाता है, बट ये काफ़ी रेयर होता है। तो अगर हम इसको कंपेयर करेंगे इसके कॉन्स के साथ, इसके प्रॉज के साथ, तो इसके जो प्रॉज निकल के आते हैं, जो इसके बेनिफिट्स निकल के आते हैं, वो काफ़ी अच्छे होते हैं और आप इसके थ्रू अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है मैंने, तो आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है और उसका अकाउंट आपको खुल जाएगा। आपको सारा स्टेप बाय स्टेप उसमें मेंशन कर रखा है। तो चलिए गाइस हम अपनी एप्लीकेशन की तरफ अब जाते हैं। तो यहाँ पे ये है मेरी एप्लीकेशन, जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं। तो इसमें ऊपर मेरे चार ऑप्शंस हैं। ये है मेरा मार्केट वॉच, मतलब मेरे को मार्केट वॉच लगाना है। अब इसमें भी पांच टैब आपको मिल जाएंगे, one two three four five. इसमें आप पांचों में अपने शेयर सेलेक्ट कर सकते हैं। ये है मेरा एग्जीक्यूटिव और ये है मेरा पेंडिंग। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है मेरा ऑर्डर बुक जो कि आपको देखने को मिल जाएगी, और ये मेरा है नोटिफिकेशंस। तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे। तो गाइज़ यहाँ पे अगर हम देखें, अगर हम इसके ऑप्शंस के बारे में, तो लेट सपोज मैं TCS पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मेरे ऑप्शंस मेरे को देखने को मिल रहे हैं चार्ट, डेप्थ, इन्फो, बाय और सेल। तो वन क्लिक, सिंगल क्लिक में आपके सारे काम यहाँ पे हो सकते हैं। तो अगर मैं चार्ट पे क्लिक करता हूँ तो देखिए मैंने अभी चार्ट पे क्लिक करा है आपके सामने। तो यहाँ पे मेरे को काफ़ी सारे ऑप्शंस मेरे मिल जाते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं चार्ट्स में मैं काफ़ी सारे ऑप्शंस इसमें देख सकता हूँ। चलिए मैं आपको ये वाला व्यू दिखाता हूँ। तो इसमें आप अगर देखेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन है कि आप चार्ट को कैसे एनालाइज करना चाहते हैं, जैसे एक मिनट, तीन मिनट, पाँच मिनट, दस मिनट या जैसे भी है। यहाँ पे डिस्प्ले में आप देखेंगे तो चार्ट का स्टाइल आ जाएगा। इसमें काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, candle, bar, colour bar, line etcetera. Studies में आपको देखने को मिल जाएंगे जितने भी आपके होते हैं काफ़ी सारे indicators like R S I, stochastic R S I, moving average, Bollinger band, बहुत सारे इंडिकेटर्स, सुपर ट्रेंड भी होता है इसमें। तो लेआउट में आपको यहाँ पे लेआउट मिल जाएगा। यहाँ पे आप व्यूज़ में आप अपनी प्रेफरेंस जो है वो शेयर या सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पे काफ़ी सारा अच्छा एनालिसिस आपको मिल जाएगा Zerodha के थ्रू। तो चलिए अब हम देखते हैं कि नेक्स्ट ऑप्शन, नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा डेप्थ। तो यहाँ पे डेप्थ में आपको मिल जाएगी जितनी भी बिडिंग्स हो रही है बायर्स और सेलर्स के द्वारा। तो यहाँ पे आप आइडिया ले सकते हैं कि कितने बायर्स हैं मार्केट में और कितने सेलर्स मार्केट में हैं इस टाइम। तो उससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि आपका जो शेयर का प्राइस है वो अप या डाउन कैसे जा सकता है। आप बेसिकली यहाँ पे उसकी जो भी आ, कह सकते हैं आपका बेसिकली जो डिमांड और सप्लाई है वो आप इसमें से आइडिया ले सकते हैं। इन्फो में आपको देखने को मिल जाएगा इन शॉर्ट कंपनी के बारे में डिस्क्रिप्शन लाइक दिस. तो यहाँ पे आपको टीसीएस के बारे में इंफॉर्मेशन मिल गई है। चार्ट इसमें आपको मिल जाएगा, इसमें आपको वन मंथ का और वन ईयर का रिटर्न आपको देखने को मिल जाएगा इन शॉर्ट। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे इवेंट्स में भी, तो इवेंट्स में आपको कंपनी के बारे में इवेंट आपको मिल जाएगा। जैसे कि टीसीएस ने कल ही अभी डिविडेंड अनाउंस किया है तो वो आपको देखने को इसमें मिल जाएगा। अब आते हैं हम अपने नेक्स्ट ऑप्शन पे, जो कि है हमारा मेन ऑप्शन बाय का। तो यहाँ पे आपको अगर बाय करना है तो चलिए सारे ऑप्शंस पे नज़र हम डाल लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे CNC और MIS दो ऑप्शन हैं आपके सामने ऊपर, अगर आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन पे। तो CNC का मतलब है कैश एंड कैरी, मतलब आप डिलीवरी स्टॉक यहाँ पे परचेज करना चाहते हैं। अब इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है आपने स्टॉक लिया, अब आप उसे कल बेचें, परसों बेचें, एक साल बाद बेचें, दस साल बाद बेचें, वो आपकी मर्जी है। यहाँ पे आपको बेसिकली ये होता है कि जितना आपके पास मार्जिन है आप उसी से ये स्टॉक्स जो हैं वो परचेज कर पाएंगे। तो बेसिकली ये इन्वेस्टमेंट के लिए ही होते हैं। अब अगर हम नज़र डालें MIS पे, तो MIS का मतलब होता है Intraday, मतलब अगर आप Intraday परचेज कर रहे हैं, एक दिन में खरीद रहे हैं, एक दिन में उसे बेच रहे हैं, तो उसे बोलते हैं हम Intraday. तो यहाँ पे इसमें मार्जिन आपको अवेलेबल होता है जिसकी आप हेल्प से Intraday कर सकते हैं। तो इसको एक एग्जांपल के थ्रू हम पहले समझते हैं कि लेट सपोज आपके पास सौ रुपये हैं, अब उसमें मार्जिन है टीसीएस में लेट सपोज दस गुना, तो यानी कि आप हज़ार रुपये के शेयर्स खरीद सकते हैं, लेकिन है आपके पास सौ रुपये। अब हज़ार रुपये के शेयर्स पे आप अपनी खरीद और बेच सकते हैं। जैसे कि आपको अब वो जो सौ रुपये का शेयर है वो हो गया एक सौ पाँच रुपये, तो यहाँ पे हज़ार रुपये के शेयर आपने लिए थे तो वो हो गए एक हज़ार पचास के, यानी कि आप सौ रुपये पे पचास रुपये का प्रॉफिट यहाँ पे कमा रहे हैं। लेकिन गाइस ऐसा नहीं है, ये बहुत रिस्की होता है क्योंकि इसमें लॉस भी फिर उतना ही होता है। लेट सपोज आपका जो शेयर है सौ रुपये का वो आ गया नब्बे रुपये पे, तो यहाँ पे जो नुकसान है वो सीधा आपको नब्बे रुपये पे, यानी दस रुपये का नहीं है, यहाँ पे जो नुकसान है आपको सीधा सौ रुपये का है, तो वो आपकी सारी कैपिटल खींच लेगा। जो सौ रुपये आपके अकाउंट में पड़े थे वो अब आपको नहीं नज़र आएंगे कहीं भी। तो ये काफ़ी रिस्की भी होता है, तो ध्यान से इसको देखना पड़ता है थोड़ा एनालाइज करके। तो चलिए बाकी सारे ऑप्शन पे नज़र डालते हैं हम अपने। तो हमारा है सबसे ऊपर मार्केट, मतलब मार्केट की जो वैल्यू है अभी शेयर लेट सपोज मेरा है three three eight nine point four five पे, तो मैं इसी प्राइस पे ही लेना चाहता हूँ, तो वो मेरा मार्केट एग्जीक्यूशन मेरा कहलाएगा। अब यहाँ पे लिमिट का मतलब ये होता है कि मैं लिमिट डाल रहा हूँ अपने शेयर पे, कि जैसे कि मेरा जो प्राइस है वो three three eight nine point one है, लेकिन मैं उसको थ्री थ्री डबल ज़ीरो पे ख़रीदना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे लिख दूँगा थ्री थ्री डबल ज़ीरो। अब यहाँ पे जैसे ही वो थ्री थ्री डबल ज़ीरो आएगा घट के तो मेरा जो ऑर्डर है वो एग्जीक्यूट मेरा हो जाएगा। जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है हमारा स्टॉप लॉस का। जैसे कि आपने थ्री थ्री डबल ज़ीरो पे ख़रीदा, अब आपको लेकिन चाहते हैं कि ज़्यादा मॉनिटरिंग आप उसमें नहीं कर सकते, लेकिन आप चाहते हैं कि मेरा जो नुकसान है वो कम हो, तो बेसिकली आप उसमें स्टॉप लॉस लगा देंगे। तो ऐसे में स्टॉप लॉस आप लगाएंगे let suppose three two five zero, मतलब थ्री थ्री डबल ज़ीरो में आपने लिया, three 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 two five zero का स्टॉप लॉस है, तो जैसे ही आपको पचास रुपये का घाटा होता है तो वो आपका जो स्टॉक है वो एग्जीक्यूट यहाँ से हो जाएगा और आप उसमें से एग्जिट ले सकते हैं। ऐसी है स्टॉप लॉस मार्केट। तो बेसिकली स्टॉप लॉस मार्केट आपको लगाना चाहिए, क्योंकि स्टॉप लॉस में कई बार क्या होता है कि जैसे मार्केट एकदम धड़ाम से गिरी तो आपका जो ऑर्डर है वो एग्जीक्यूट हो ही नहीं पाता, लेकिन स्टॉप लॉस मार्केट अगर आप लगाएंगे और ट्रिगर प्राइस इसमें देंगे तो आपका जो ऑर्डर है वो एग्जीक्यूट होगा, मतलब उसमें प्रोबेबिलिटी जो है वो ज़्यादा हो जाती है। तो चलिए डालते हैं नज़र हम एडवांस ऑप्शन पे। तो रेगुलर तो मैंने आपको समझा ही दिया है, अब ब्रैकेट ऑर्डर क्या होता है तो वो मैं आपको मैं समझा देता हूँ। तो ब्रैकेट ऑर्डर का मतलब होता है कि आप एक स्टॉक को ख़रीद रहे हैं but at the same time आप उसका टारगेट भी डिसाइड कर रहे हैं और आप उसका स्टॉप लॉस भी डिसाइड कर रहे हैं। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ आपको दे देता है। लेट सपोज़ मैंने जो अपना प्राइस है वो थ्री टू फाइव ज़ीरो पे रखा, अब मैं चाहता हूँ कि यार मेरे को पचास रुपये का लॉस हो तो ये शेयर मेरा निकल जाए, तो यहाँ पे मैं पचास रुपये डाल दूंगा। ये ध्यान रखें, ये अमाउंट नहीं है, ये मेरा एब्सोल्यूट वैल्यू होती है जितने का मुझे लॉस करवाना है। अब ऐसे टारगेट की एब्सोल्यूट वैल्यू होती है, तो यहाँ पे बेसिकली मैं अपना डाल दूंगा सौ रुपये। तो यानी कि अब होगा क्या कि जैसे मेरा सौ रुपये बढ़ेगा तो मेरा जो शेयर है वो मेरा बिक जाएगा, और ऐसी अगर वो जो नीचे आया पचास रुपये तो भी मेरा शेयर जो है वो बिक जाएगा। अब यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी एक ऑप्शन बहुत बढ़िया दे रखा है। इसका मतलब क्या है, लेट सपोज मैंने इसमें पाँच डाल दिया, अब इसका मतलब है कि जैसे जैसे मेरा स्टॉप ऊपर स्टॉक जो है वो मेरा ऊपर चला जाता जाएगा, वैसे वैसे मेरी जो ये जो टारगेट और स्टॉप लॉस है वो मेरा बढ़ता जाएगा। अब लेट सपोज मेरा जो स्टॉक है वो पाँच रुपये ऊपर गया, तो यहाँ पे मेरा हो जाएगा पचपन और यहाँ पे मेरा वो उतनी ही तेज़ी से मेरा ऊपर चला जाएगा। तो यहाँ पे आपको ये काफ़ी फ्लेक्सिबिलिटी इसमें मिल जाती है। अब कवर ऑर्डर क्या होता है? कवर ऑर्डर का मतलब होता है आप किसी रेंज में जो ट्रिगर प्राइस है वो आप दे रहे हैं। और एएमओ होता है आफ्टर मार्केट ऑर्डर। आपने देखा होगा, अगर आपको पता होगा, इसके ऊपर डिटेल में हमने वीडियो बना रखी है, तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दिया है, तो आप जाके चेक कर लीजिए, जिसमें हमने लाइव डेमो में देखा रखा है कि हम एएमओ में हम कैसे अपना जो ऑर्डर है वो एग्जीक्यूट करते हैं। तो बेसिकली इन शॉर्ट मैं बता देता हूँ आपको, ये वीडियो लंबा हो रहा है लेकिन यार मुझे पता है कि आप इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीख पा रहे हैं, और अगर आपको इस वीडियो से फ़ायदा हो रहा है तो प्लीज़ आप सबसे पहले तो लाइक कर लीजिए। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो एक लाइक तो देखो बनता है, ताकि हमें मोटिवेशन मिल सके और हम, हम नई नई वीडियोज़ आपके सामने ला सकें।
तो AMO बेसिकली होता है आफ्टर मार्केट ऑर्डर। जैसे कि साढ़े तीन बजे हमारा मार्केट क्लोज हुआ, अब हम लगाना चाहते हैं उसमें AMO। तो ये बेसिकली क्यों लगता है, जैसे कि यार आपका stock upper market, upper circuit या फिर लोअर सर्किट में लगा हुआ है, तो उसमें आप AMO के थ्रू ही खरीद पाएंगे उस स्टॉक को। तो इसके लिए वीडियोस बना रखी हैं, आप उसमें देख सकते हैं कि कैसे हमने स्टॉक पहले हमारा अपर, अपर सर्किट में लगा हुआ था, देन उसको हमने परचेज़ किया। तो यहाँ पे तो ये हो गए बाय के ऑप्शन। अब आते हैं हम इसके सेल के ऑप्शन पे। तो लेट सपोज़ ये मैंने सैंपल एक ले रखा है, तो लेट सपोज़ मैं इसको सेल करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे सिंपली सेल पे जाऊँगा। अब यहाँ पे भी सेम ऑप्शन है कि मेरा जो है वो लिमिट है या मार्केट है या क्या है, जो भी है। तो ब्रैकेट ऑर्डर, कवर ऑर्डर ये मैंने आपको समझा ही दिया। तो यहाँ पे आप इसको सेल इजीली कर सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो आप इस वीडियो को करें शेयर अपने सभी फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ, और करें इस वीडियो को लाइक ताकि अभी हमें मोटिवेशंस मिल सके और हम नए नए वीडियोस आपके लिए लाते रहें। और आप सबसे पहले हमारी प्लेलिस्ट में जाके देखिए कि कैसे हमने स्टॉक मार्केट, म्यूचुअल फंड और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड अच्छी अच्छी वीडियोस बना रखी हैं। और अगर आपको वर्थ लगे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, इससे आपका घाटा नहीं होगा, इससे आपका हमेशा फ़ायदा ही होगा, ये तो हमारी गारंटीड है। तो सब्सक्राइब है, सब्सक्राइब ना। और धन्यवाद और दोस्तों, शुक्रिया आपका अपना समय देने के लिए। मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में।